दोस्तों, मैं हूं दिनेश और आप देख रहे हैं Electronics ERA. आज के वीडियो में आप सीखने वाले हैं किसी भी Resistor को आप कैसे चेक करेंगे Multimeter से कि वो ख़राब है या अच्छा है। तो चलिए शुरू करते हैं और साथ ही मैं इस इसकी वैल्यू कितनी है ये भी आप पता कर सकते हैं। तो सबसे पहले Multimeter को ओम्स वाले पोजीशन पे सेट करें। तो मैंने यहाँ पे टू थाउजेंड ओम पे सेट कर दिया है। अब चलिए चेक करते हैं एक एक करके। मैंने अलग अलग वैल्यू के Resistor ले रखे हैं और एक किट ले रखा है। तो मैं सब यहाँ पे इन तीनों को चेक करूँगा, उसके बाद किट में लगे Resistor को भी चेक करके बताऊँ कि वो ख़राब है या सही है और उसकी वैल्यू कितनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैंने एक Resistor लिया और Multimeter के दोनों प्रोब से इसके दोनों टर्मिनल को टच किया। तो यहाँ पे हमें जो वैल्यू मिल रही है तीन सौ तैंतीस ओम मिल रही है। अब इसके दोनों टर्मिनल को पलट देते हैं तो जो वैल्यू मिलेगी वो भी सेम मिल रही है। That means कि ये Resistor जो है मेरा परफेक्ट है। अब दूसरा लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस पे वैल्यू चेंज नहीं हो रही है। That means two thousand ohm से इसकी वैल्यू जो है ज़्यादा हो सकती है। तो हम इसको ट्वेंटी के पे सेट किए तो हमें जो वैल्यू मिल रही है fourteen point eight two eight two या एट थ्री के अप्रॉक्स मिल रही है। अब इसको पलट के टेस्ट करते हैं तो लगभग सेम वैल्यू आ रहा है। That means ये Resistor सही है और इसकी value fourteen point something six two या एट टू के में इसकी वैल्यू है। अब तीसरा लेते हैं। तीसरे वाले की वैल्यू ट्वेंटी के पे सेट करने पे वन ही शो कर रहा है, तो हम इसकी रोटेटरी स्विच को टू हंड्रेड के पे मूव किए हैं। अब टेस्ट करते हैं तो यहाँ पे हमको मिल रहा है वन हंड्रेड फिफ्टी अप्रोक्स के में। तो अब हम टेस्ट करेंगे पलट के, तो यहाँ पे हमको मिलना चाहिए वन हंड्रेड फिफ्टी से ज़्यादा मिल रहा है, बहुत ज़्यादा मिल रहा है, वन हंड्रेड एटी तक चला जा रहा है। That means कि ये स्लाइटली बेड है, और पूरी तरह से परफेक्ट नहीं है। वन एटी के आसपास वैल्यू मिल रहा है, जबकि एक तरफ से वन फिफ्टी मिल रहा है के में, वन हंड्रेड फिफ्टी के। अब देखते हैं किट में लगे Resistor को आप कैसे चेक कर सकते हैं। तो ये Resistor तो ख़राब माना जा सकता है, ये दो परफेक्ट है। अब हम किट वाले Resistor को चेक कर चेक करते हैं कि ये ख़राब है या सही है। तो सबसे पहले इन दोनों प्रोब्स को Resistor के दोनों टर्मिनल पे आप कनेक्ट करें।
तो यहाँ वन पॉइंट वन शो कर रहा है, ये कुछ ज़्यादा ही वैल्यू पे मैंने सेट कर रखा है, इसकी वैल्यू कम है। तो टू थाउजेंड ओम पे मैंने सेट किया फिर से। यहाँ पे आप देख सकते हैं नौ सौ बिरासी ओम आ रहा है, नौ सौ इक्यासी ओम। अब इसको टर्मिनल को पलट के टेस्ट करते हैं तो नौ सौ बिरासी ओम आ रहा है, तो ये पूरी तरह से परफेक्ट है। तो इसी तरह से आप किसी भी रजिस्टर को इस सर्किट में चेक कर सकते हैं और अगर सेम वैल्यू आए दोनों तरफ से चेक करने पे तो आप कह सकते हैं कि ये रजिस्टर सही है, और अगर वैल्यू सेम नहीं आए तो रजिस्टर ख़राब है। तो इस वीडियो में आपने जाना कि किसी भी रजिस्टर को आप कैसे Multimeter से चेक कर सकते हैं और उसकी वैल्यू कितनी है ये पता कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. Video आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।